Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से BIHAR STET एवं अतिथि शिक्षक से संबंधित है। ये न्यूज़पेपर कटिंग आज न्यूज़पेपर का है। इसमें देखा जाए तो हेडिंग बनाया गया है, सेवानिवृत्त शिक्षकों की होगी संविदा पर बहाली। सेवानिवृत्त शिक्षक यानी रिटायर्ड टीचर, इनकी बहाली संविदा पर होने की बात कही गई है। इसमें देखा जाए तो दो हेडिंग और बनाए गए हैं। हर माह अधिकतम मिलेंगे बाईस हजार पाँच सौ रुपये, पैंसठ साल तक की उम्र वालों को मिलेगा मौका। इसको विस्तारपूर्वक हम पढ़ेंगे इसका ऑफिशियल लेटर से, लेकिन उससे पहले हम आपको अतिथि शिक्षक के बारे में अपडेट बता देते हैं। अतिथि शिक्षकों के भुगतान में बानवे लाख का घोटाला, डीओ डीपीओ पर सर्टिफिकेट केस के आदेश, होगी राशि की वसूली भी। इसमें जो विशेष है वो हम आपको बता देते हैं। जैसे में बहुत सारे जिलों में ज्यादा पेमेंट हो गया है तो उसका वसूली होने की बात कही गई है। जैसे में वैशाली में सैंतालीस लाख सतहत्तर हजार, पश्चिम चंपारण में दस लाख तेरह हजार एवं पूर्वी चंपारण में सात लाख अठहत्तर हजार रुपये का ज्यादा भुगतान हुआ है, तो उसका वसूली से संबंधित ये न्यूज है। तो इसे अगर आप पढ़ना चाहें तो नीचे में पढ़ सकते हैं। जैसे में दो प्रमंडलों के छह जिलों में अतिथि शिक्षकों को इक्यानवे लाख अंठानवे हजार रुपये ज्यादा भुगतान किए गए हैं। इसमें मगध एवं तिरहुत प्रमंडल है। इससे संबंधित और भी चीजें लिखी गई हैं जिसे आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। फिलहाल हम आपको बता दें कि जो मार्च से जुलाई तक का अवधि का जो पेमेंट था उसमें ये चीज देखने को मिला है, उसमें ज्यादा पेमेंट हो गया है, क्योंकि उस समय कहा गया था कि कैलेंडर के अनुसार पेमेंट करना है, तो बहुत जगह बहुत सारे जिलों में ज्यादा पेमेंट हो गया, उसी से संबंधित ये वसूली से संबंधित न्यूज है। इसके साथ ही एक और लेटर भी इससे संबंधित जारी हुआ कि जिनका जुलाई के बाद पेमेंट नहीं हुआ है उस पर भी शोकॉज किया गया है। चलिए अब हम चलते हैं जो ऑफिशियल लेटर है जिसमें हमने बताया था कि जो सेवानिवृत्त शिक्षक है उनके संविदा पर बहाली से संबंधित जो न्यूज था उसे देखते हैं। ये लेटर कल यानी 9 फरवरी 2021 को जारी किया गया है। इसका विषय देखा जाए तो लिखा गया है विभागीय संकल्प संख्या 942 दिनांक 2/9/2011 एवं 104 दिनांक 23/1/2014 को विलोपित करते हुए राज्य के राजकीकृत माध्यमिक या उच्च माध्यमिक विद्यालय, प्रोजेक्ट कन्या माध्यमिक या उच्च माध्यमिक विद्यालय सहित उत्क्रमित माध्यमिक या उच्च माध्यमिक विद्यालय एवं चिन्हित मध्य विद्यालय जहां वर्ग 9 का संचालन वर्तमान शैक्षणिक सत्र से प्रारंभ किया जाना है में राज्य सरकार या केंद्र सरकार के सेवानिवृत्त शिक्षकों की सेवाएं संविदा के आधार पर लेने के संबंध में। राज्य के राजकीकृत माध्यमिक या उच्च माध्यमिक विद्यालय, प्रोजेक्ट कन्या माध्यमिक या उच्च माध्यमिक विद्यालय सहित में माध्यमिक शिक्षकों के पद रिक्त रहने और अगस्त 2020 के से उच्च माध्यमिक विद्यालय विहीन पंचायतों में चिन्हित मध्य विद्यालयों में वर्ग 9 के संचालन हेतु अपेक्षित योग्यताधारी शिक्षकों की अनुपलब्धता के कारण छात्र या छात्राओं को माध्यमिक स्तर की शिक्षा प्रदान करने में कठिनाई होती है। इन्होंने एक शब्द यहाँ पे लिखा है, आप देखेंगे कि अपेक्षित योग्यताधारी शिक्षकों की अनुपलब्धता। जैसा कि आप जानते हैं कि छठा चरण भी चल रहा था, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में छठा चरण चल रहा था, लेकिन उसे भी स्थगित कर दिया गया है। एस्टेट 2019 का भी परीक्षा हुआ है और वो सीट पे हुआ है, यानी आरक्षण रोस्टर का पालन करते हुए उतने लोग ही, उतने अभ्यर्थी ही उत्तीर्ण होंगे जितने सीट बताया गया है। तो उनका भी परिणाम अभी तक नहीं आया है और इन्होंने आ, उनका परिणाम देखिए कब तक आता है, फरवरी जो मंथ है इसी महीने में फिर से सुनवाई होने वाली है 11 फरवरी 2021 को। तो उस दिन पता चल जाएगा कि उस दिन फाइनल हो रहा है कि क्या कुछ हो रहा है, उस दिन पता चल जाएगा। लेकिन उससे पहले इन्होंने डायरेक्ट लिखा है कि अभी तक अपेक्षित योग्यताधारी शिक्षकों की अनुपलब्धता नहीं है, जिसके कारण वहां पे कठिनाई हो रही है, नौवीं कक्षा नहीं चल पा रहा है। इसका मतलब जो एस्टेट का परिणाम भी आता है कि उन्हें एक इंतजार करना पड़ सकता है। देखिए क्या कुछ लिखा गया है, इसे देखते हैं, फिर आगे कंक्लूजन में देखेंगे कि क्या कुछ होगा। आगे लिखा गया है, विभागीय अधिसूचना संख्या 1142 दिनांक 1/7/2019 के द्वारा शिक्षक नियोजन के छठे चरण अंतर्गत माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षकों के उपलब्ध रिक्त पदों पर नियोजन की कार्रवाई प्रारंभ की गई थी, परंतु वैश्विक महामारी कोरोना कोविड 19 के संक्रमण को दृष्टिगत रखते हुए एवं माननीय उच्च न्यायालय पटना द्वारा पारित आदेश के आलोक में छठे चरण के नियोजन की कार्रवाई को तत्काल स्थगित किया गया है। यानी तत्काल उसे क्या किया गया है, स्थगित कर दिया गया है, एक तरह से रोक दिया गया है। जिन विषयों में एस्टेट 2011 उत्तीर्ण अभ्यर्थी की कमी है, उन विषयों के लिए एस्टेट 2019 पुनर्परीक्षा का आयोजन किया जा चुका है, जिसका परिणाम अभी नहीं आया है, उसका परिणाम अभी नहीं आया है। जबकि आप जानते हैं कि 11 फरवरी 2021 को उसका आ, मतलब फाइनल डिसीजन हो जाएगा, उसके कुछ ही दिनों बाद यानी एक सप्ताह के अंदर आपका रिजल्ट आ सकता है। लेकिन देखिए इन्होंने डायरेक्ट ये निकाला है तो कुछ ना कुछ वजह जरूर रहा होगा, यानी जो नियोजन प्रक्रिया जल्द ही स्टार्ट होने की बात लग रही थी कि जैसे ही रिजल्ट आएगा उसके बाद प्रक्रिया आपका स्टार्ट हो जाएगा और आप स्कूलों में चले जाएंगे तो आपको इंतजार करना पड़ सकता है। इसमें यहाँ पे देख लेंगे तो ये आपको बता दिया जाएगा कैसे कैसे ये रिक्त हैं। तो यहाँ हम बता देते हैं टोटल रिक्ति, इसे पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। वर्तमान शैक्षणिक सत्र सत्र से वर्ग नौ का संचालन प्रारंभ किया गया है। इस क्रम में बत्तीस हजार नौ सौ सोलह माध्यमिक या उच्च माध्यमिक शिक्षकों का पद सृजित किया गया है। ये तो आप पहले से जानते हैं कि इतना पद सृजित किया गया है। यह सर्व विदित है कि शिक्षक नियोजन का कोई उचित विकल्प नहीं हो सकता, परंतु शिक्षक नियोजन में संभावित परिणाम विलंब की अवधि में शिक्षण कार्य प्रभावित नहीं हो, इसके लिए अन्य विकल्पों पर भी ध्यान दिया जाना आवश्यक है। यानी इसके अन्य भी विकल्प है, उस पर ध्यान देने की बात कही गई है। यहाँ पे वही आपका हेडिंग का है, इसे पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं।
हम यहाँ से पढ़ते हैं, उक्त प्रावधान के तहत अपेक्षित परिणाम नहीं आने के कारण सम्यक विचारोपरांत उक्त दोनों संकल्प को विलोपित करते हुए केंद्र सरकार एवं राज्य सरकार के सेवानिवृत्त शिक्षकों की सेवाएँ संविदा पर लिए जाने का निर्णय है। ये निर्णय लिया गया है। यहाँ पे देख भी सकते हैं, ये संकल्प रिटायर्ड टीचर, यहाँ से ये फ़ाइल है। अब यहाँ पे देखा जाए, सेवानिवृत्त शिक्षकों की सेवा सभी सरकारी माध्यमिक या उच्च माध्यमिक, उत्क्रमित उच्च माध्यमिक चिन्हित मध्य विद्यालय जहाँ वर्ग नौ का संचालन वर्तमान शैक्षणिक सत्र से प्रारंभ किया जाना है, में ली जाएगी। इसके बाद आगे लिखा गया है, संबंधित विद्यालय में उपलब्ध रिक्ति के स्थान पर संबंधित विद्यालय में माध्यमिक शिक्षकों की आवश्यकता के अनुरूप सेवानिवृत्त शिक्षकों की सेवा ली सेवा ली सकती है। माध्यमिक शिक्षकों की आवश्यकता का आकलन संबंधित जिला शिक्षा पदाधिकारी के स्तर पर विभागीय दिशा निर्देश के अनुरूप किया जाएगा। इसकी जो भी अर्हताएँ हैं वो क्या है वो देख लीजिए। बिहार राज्य का निवासी होना आवश्यक होगा। वैसे सभी सेवानिवृत्त शिक्षक जो सेवानिवृत्ति के पूर्व केंद्र अथवा राज्य सरकार के कर्मी थे एवं सेवानिवृत्ति के उपरांत पेंशन प्राप्त करते हैं, उन लोगों को पेंशन मिलता होगा, उन्हीं लोगों को ये रखे जाने की बात कहा गया है। इसके लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता क्या है? तो न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता संबंधित विषय में स्नातक एवं प्रशैक्षणिक योग्यता बीएड की अर्हता रखते हैं। तो ये तो पहले से आप जानते हैं। इसी तरीके से अतिथि शिक्षकों की भी बहाली की गई थी और हो सकता था कि अतिथि शिक्षकों की बहाली आ, मतलब इसमें नाइन्थ को चलाने के लिए होता, लेकिन इसे रोक दिया गया है क्योंकि स्टेट 2019 का एग्जाम हो चुका है। उससे पहले स्टेट के एग्जाम से पहले बार बार चल रहा था कि आपके माध्यमिक यानी उच्चतर माध्यमिक में अतिथि शिक्षक है, उसी स्तर पे आपके माध्यमिक भी भी हो सकते थे, लेकिन आप जानते हैं स्टेट 2019 हो चुका है, जिसके कारण इन्होंने सेवानिवृत्त जो शिक्षक है उन्हें रखने की बात कहा है। इसके आगे लिखा गया है कि इसमें चयन जब होगा तो उसमें आपका अधिकतम उम्र सीमा क्या होगा? तो चयन हेतु उम्मीदवार की अधिकतम उम्र सीमा पैंसठ वर्षों की, चयन प्र, प्रथमतः दो वर्षों अथवा उक्त पद पर शिक्षक नियोजन होने तक के लिए होगा, जो पहले हो। यानी इन्होंने एक चीज और क्लियर कर दिया है कि जो चयन होगा वो प्रथम दो वर्षों अथवा उक्त पद पर शिक्षक नियोजन तक के लिए होगा। यानी एक तरह से आपको हिंट्स मिल रहा है, ये मतलब ऐसा तो नहीं लिखा गया, लेकिन इनमें से दोनों में से जो पहले हो, लेकिन ऐसा लग रहा है कि ये जो बहाली प्रक्रिया थी जो तुरंत होने वाला था स्टेट का रिजल्ट आने वाला का, उसमें एक साल अब लग सकते हैं, क्योंकि आपको फिर से रिजल्ट आएगा, रिजल्ट के बाद फॉर्म वगैरह भरवाना होगा। तो आप जानते हैं कि रिजल्ट इधर अगर आ भी जाता है तो आपका तुरंत चुनाव है कि चुनाव में आ, सरकार लग जाएगी। इस तरीके से देखा जाए तो आपका फिर फॉर्म होगा। फिर जैसे आप देख रहे हैं वन टू एट का जो बहाली प्रक्रिया देख रहे हैं वो अभी तक रुका ही है, अभी तक उसका कोई काउंसलिंग का डेट नहीं आया है, बहुत जगह फाइनल मेरिट लिस्ट भी आ चुका है, लेकिन फिर भी वो रुका हुआ है, अभी तक उस पर कोई विशेष अपडेट नहीं आया है। उसी तरीके से इसका भी हाल हो सकता है।
इसी, इसीलिए ये आपका किया जा रहा है। और यहाँ पे देखा जाए तो दो वर्ष अथवा उक्त पद पर शिक्षक नियोजन होने तक के लिए होगा, यानी देखा जाए तो एक साल तो मतलब एक साल हो सकता है इनका। आवश्यकता अनुसार एक एक साल, एक एक साल की उनकी सेवा का विस्तार उनके कार्यों की समीक्षा के उपरांत दिया जा सकेगा, यानी आगे के भी बात कहा गया एक एक साल उनकी सेवा का विस्तार किया जा सकेगा। या अधिकतम सड़सठ वर्ष की आयु तक होगा। ये कितना होगा? सड़सठ वर्ष तक की आयु का होगा, यानी तीन साल ये दिखाया जा रहा है। और यहाँ पे रोस्टर वगैरह के बारे में भी कहा गया है और आगे में आपका चयन का जो प्रक्रिया है वो बताया गया है। इसे पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, सारी चीज आपके सामने दिख रहे हैं, कैसे कैसे होगा, क्या क्या होगा, ये सारी चीज आप देख सकते हैं। मानदेय के बारे में हमने पहले ही बताया है, प्रत्येक कार्य दिवस के अनुसार होगा। अतिथि शिक्षकों को अभी एक हजार रुपये पर डे मिलते हैं और इनको नौ सौ रुपये मिलेंगे, क्योंकि अतिथि शिक्षक प्लस टू में है इसलिए एक हजार रुपये, और ये नाइन्थ को पढ़ाएंगे, नाइन्थ टेंथ को पढ़ाएंगे, यानी माध्यमिक जो हैं उन लोगों के लिए है, तो इनको मिलेंगे नौ सौ रुपये, जो एक माह के लिए अधिकतम बाईस हजार पांच सौ रुपये होगा। और अन्य किसी भी प्रकार के मतलब जो भी आगे होगा उसके बारे में लिखा गया है। और यहाँ सेवा संबंधित शर्तें हैं, तो इन्हें महंगाई भत्ता वगैरह, चिकित्सा भत्ता, आवास भत्ता, परिवहन भत्ता आदि दे नहीं होगा, ये चीज लिखा गया है। तो देखा जाए तो जो अभी जो प्रक्रिया था, कंक्लूजन इसका देख लेते तो पहले कंक्लूजन हम अतिथि शिक्षकों के बारे में बता देते थे, बता देते हैं कि अतिथि शिक्षकों का जो आ, मतलब ज्यादा पेमेंट होगा, आ, पेमेंट हुआ है उसका वसूली होगा। और उनके लिए एक न्यूज ये हो सकता है कि उनका जो पेमेंट जहां जुलाई तक का हुआ है उसके आगे का जो मंथ है वो जल्द ही आपको आ, मतलब पेमेंट आपका हो जाएगा। इसके बाद देखा जाए तो इसका कंक्लूजन देखते हैं जो लेटर आज जारी हुआ है, इसमें देखा जाए तो क्या कुछ है। तो जो एस्टेट का एग्जाम हुआ था ऐसा लग रहा था कि 11 फरवरी 2021 को ये फाइनल जजमेंट आ जाएगा और तुरंत ही बहाली प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। लेकिन इस लेटर के बाद अगर इसका कार्य अगर स्टार्ट होता है तो इसके कार्य के लिए भी आपका आवेदन लिया जाएगा, सारा आरक्षण रोस्टर का पालन किया जाएगा, फिर मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। तो जाहिर सी बात है इसमें कम से कम दो तीन मंथ तो लगे ही लगेंगे ही। तो ये प्रक्रिया आपका स्टार्ट होगा। इसका मतलब अगर स्टेट का रिजल्ट फैसला आ भी जाता है तो स्टेट के रिजल्ट के लिए थोड़ा सा वो लोग डिले करेंगे। उसके बाद अगर रिजल्ट भी आता है तो उसके बाद नियोजन प्रक्रिया को यानी जो भी बहाली प्रक्रिया है उसको वो लंबा खींचेंगे। कम से कम अब ये एक या डेढ़ साल जा सकता है, ये मेरा अपना कंक्लूजन है, एक या डेढ़ साल जा सकता है। वैसे जल्द हो जाए तो ये बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन फिलहाल इन्होंने इस तरह से निकाला है तो कोई ना कोई वजह जरूर होगी, इसका कोई ना कोई होगा। और ये उन अभ्यर्थियों के लिए चिंता का विषय है जिन्होंने एस्टेट का एग्जाम दिया है और जो रिजल्ट का वेट कर रहे हैं। क्या कुछ होगा ये हम आपको अपडेट जरूर करते रहेंगे, आप देखते रहें, बने रहें Hindi Club पे। तो आज इस वीडियो में इतना है, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक बने रहें Hindi Club पे। धन्यवाद, बाय बाय।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।